DALTON ATOMIC THEORY. Matter जो होता है, किसी भी अगर कोई मैटर की फॉर्मेशन हुई है तो जो उसमें सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है वो क्या कहलाता है आपका atom. मतलब अगर हम एक बिल्डिंग की फॉर्मेशन कर रहे हैं तो वहाँ जो स्मॉलेस्ट पार्टिकल हो वो क्या कहलाएगा आपका ब्रिक्स। तो इसी तरीके से atom जो होता है वो किसी भी मैटर का स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है। नेक्स्ट इसका जो पॉइंट आता है, atom जो होता है वो किसी भी केमिकल रिएक्शन में पार्टिसिपेट करता है। बहुत से बच्चों का ये कंफ्यूजन होता है कि सर मॉलिक्यूल्स करता है, नहीं बेटा, मॉलिक्यूल्स नहीं करता है। किसी भी केमिकल रिएक्शन में atom ही क्या होता है, सबसे स्मॉलेस्ट पार्टिकल होता है जो पार्टिसिपेट करता है। नेक्स्ट इसका पॉइंट होता है, किसी भी एलिमेंट में जो टाइप्स ऑफ atom होते हैं उनका जो कैरेक्टर होता है वो क्या होता है, सभी का सेम होता है। फॉर एग्जांपल अगर हमने गोल्ड लिया है तो जितने भी atom and molecules उसमें होंगे, एटम्स होंगे, वो सभी किसके होंगे, गोल्ड के। ऐसा नहीं होगा कि उसमें गोल्ड को कट किया जाए तो उसमें उसके एटम्स किसके चेंज हो जाएंगे, वो एफ ई के आ जाएंगे या फिर अदर पार्टिकल्स में, ऐसा कुछ भी नहीं होगा। हम कट भी करेंगे, कितने भी पार्ट में कट करेंगे, डजेंट मैटर, ये मैटर बिल्कुल भी नहीं करता है। उसके सभी एटम्स किसके होंगे, आपके गोल्ड के ही होंगे। Then अब अगर हम दो एलिमेंट ले लेते हैं, दो एलिमेंट जैसे हमने आयरन का ले लिया और गोल्ड का ले लिया, तो इन दोनों के ही atom की जो प्रॉपर्टीज़ होगी वो कभी सभी क्या होगी बेटा, डिफरेंट होगी, क्योंकि डिफरेंट एलिमेंट है। अगर डिफरेंट एलिमेंट हो तो डेफिनेटली उनकी जो प्रॉपर्टीज़ भी होगी वो भी क्या होगी बेटा, डिफरेंट होगी। अब हम चल रहे हैं बात करने के लिए, अगर दो एलिमेंट या फिर क्या करते हैं आपस में कंबाइंड होते हैं, जैसे हमने ले लिया Na और Cl, Na और जब Cl combined होते हैं तो NaCl की फॉर्मेशन करते हैं। अब वो क्या होंगे, सबसे स्मॉलेस्ट होल नंबर में इनका रेशियो कंसीडर किया जाता है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक करिए।